नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं आपके मध्य प्रदेश शिक्षक वर्ग दो, mptet varg 2 social science सामाजिक विज्ञान की क्लास पार्ट नंबर पहली रहने वाली है और आपके एनसीईआरटी पर आधारित सामाजिक विज्ञान की एसएससी की क्लास हम करने जा, जा रहे हैं। और ये आपका जो चैप्टर है वह इतिहास का चैप्टर रहने वाला है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस चैप्टर से दोस्तों आपके एनसीईआरटी पर निचोड़ यहाँ पे कर रहे हैं, तो सभी लोग ध्यानपूर्वक यहाँ पे समझिएगा, सारी चीज़ें क्लियर करेंगे। पार्ट वाइज यहाँ पे क्लासेज आपके चल रही हैं। इतिहास के बाद फिर जियोग्राफी भूगोल का चैप्टर करेंगे। तो इतिहास से आपका पहला प्रश्न यहाँ पे सेलेक्ट होकर आया है कि स्वास्तिक प्रतीक का उदय किस काल में हुआ है। सेवन पी एम हमारी डेली लाइव क्लास होती है, तो ज़रूर join kijiye. तो पहला प्रश्न है कि स्वास्तिक प्रतीक का उदय किस काल में हुआ? सिंधु काल, वैदिक काल, संगम या इनमें से कोई नहीं। अगर आपको पता है बेहतरीन आप लोग बता सकते हैं स्वास्तिक प्रतीक का उदय किस काल में हुआ। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, सिंधु काल की बात करेंगे। जी हाँ, एशिया में सबसे पहले स्वास्तिक प्रतीक का सिंधु घाटी सभ्यता थ्री थाउजेंड, तीन हजार ईसा पूर्व में मिलता है। और स्वास्तिक शब्द की उत्पत्ति जो है आपके संस्कृत के सु उपसर्ग से हुई है। किससे? सु उपसर्ग और अस धातु से हुई है, अस धातु से हुई है। इनको मिलाकर आपका सु का अर्थ होता है श्रेष्ठ या मंगल और अस का अर्थ होता है सत्ता या आश्रित। तो स्वास्तिक अर्थ कल्याण की सत्ता या मंगलमय आश्रित की बात करते हैं। बाकी दूसरा प्रश्न है, अनाज की उपज का प्रथम बार प्रारंभ कब हुआ था? अनाज की उपज का प्रथम बार प्रारंभ हुआ था नवपाषाण, मध्यपाषाण, पुरान पाषाण युग में या इनमें से किसी में नहीं। तो अनाज की जो उपज का प्रथम बार प्रारंभ कहाँ पर हुआ था, सभी लोग बताइएगा, फीडबैक कीजिएगा। बेहतरीन क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, जो आपको कहीं पर इस प्रकार के क्वेश्चंस नहीं होने वाले हैं जो एग्जाम में आने वाले प्रश्न हैं। तो राइट ऑप्शन आपका आ चुका है, वह हम बात करेंगे नवपाषाण युग की बात करेंगे। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तिथि क्रमानुसार निम्न को व्यवस्थित करना है। तिथि क्रमानुसार यहाँ पे व्यवस्थित करना है और आपकी स्क्रीन पर दिया गया है पुराण पाषाण युग, ताम्र युग, मध्य पाषाण युग और नवपाषाण युग। तो इनको क्रमानुसार करना है तिथियों को। देखिए, पहला पुराण पाषाण युग होता है, इसके बाद मध्य आता है, मध्य के बाद आपका फिर नवपाषाण आता है, फिर आपका ताम्र युग आता है। तो पुराण पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, नवपाषाण युग, ताम्र युग। तो ये चीज़ें सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट है। तीन चीज़ें आपको ध्यान देना है। पहला पुराण पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, नवपाषाण युग, ये तीन क्रम तो आपके रहेंगे ही रहेंगे, वन थ्री फोर, और इसके बाद आपका ताम्र युग आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो डी ऑप्शन दिया गया है वन थ्री फोर तो रहेगा ही रहेगा ऑलरेडी, तो डी ऑप्शन हमारे यहाँ पे चयन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? पार्श्वनाथ, भद्रबाहु, महावीर या ऋषभदेव की बात करते हैं। तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर या कह सकते हैं संस्थापक कौन थे? तो वह थे आपके ऋषभदेव। किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी की बात कर रहे हैं, ऋषभदेव की बात करेंगे। ऋषभदेव पार्श्वनाथ काशी के जो वंशी राजा अग्रसेन के पुत्र थे। पांचवा प्रश्न है, ऋग्वैदिक काल में निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा प्रचलित नहीं थी? तो ऋग्वैदिक काल में कौन सी कथा, काल में जो है प्रथा जो है प्रचलित नहीं थी? तो बाल विवाह, बाल विवाह प्रथा। दोस्तों, किसी लड़की या लड़के की शादी 18 साल की उम्र से पहले होना बाल विवाह कहलाता है। बाल विवाह में औपचारिक विवाह तथा अनौपचारिक संबंध भी आते हैं। 18 साल से कम उम्र के बच्चे शादीशुदा जोड़े की तरह अगर रहते हैं तो बाल विवाह या बचपन खत्म कर देता है। बाल विवाह बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य और संरक्षण पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसलिए बाल विवाह प्रथा अधिनियम, जिसे हम शारदा एक्ट की बात करते हैं, उन्नीस सौ उनतीस में एक अप्रैल 1930 को बाल विवाह प्रथा को पहली बार जो है इस ऋग्वैदिक काल में लाया गया था। तो ये भी अगर पूछा जाता है, ये भी आपको ध्यान देना है।
इनमें कई सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन ज़्यादा डिटेल के साथ नहीं बात करेंगे, लेकिन इतनी अवश्य बात कर लेंगे जो एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। विवाह, बाल विवाह प्रथा अधिनियम सारडा एक्ट जो है उन्नीस सौ उनतीस में एक अप्रैल 1930 को बाल विवाह प्रथा को पहली बार समाप्त किया गया था, जिसमें लड़के की उम्र 18 और लड़की की उम्र 14 वर्ष रखी गई थी। लेकिन संशोधन फिर हुआ 1978 में। 1978 एक्ट के तहत जो है लड़के की उम्र 21 वर्ष और लड़की की अठारह उम्र रखी गई थी। कितने? 1978 एक्ट संशोधन के तहत। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कौन सी धातु सिंधुवासियों को ज्ञान नहीं थी? ऐसी धातु का नाम बताइए जो सिंधुवासु जो थे उनको ज्ञान नहीं था। सोना, चांदी, तांबा, लोहा। देखिए जो सिंधुवासी थे उनको जो ज्ञान था, सोना, चांदी, तांबा, कांसा, कांसा, तांबा, चांदी, सोना, इनसे परिचित थे, लेकिन लोहे के बारे में नहीं जानते थे। According to question D option हमारा सही हो जाएगा। सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? सुरकोटड़, वनमाली, लोथल या कालीबंगा की बात करते हैं। या सिरकोटडा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। इस स्थल में सिंधु घाटी की सभ्यता के विस्तार के प्रमाण भी मिले हैं और यहाँ घोड़े की अस्थियाँ एवं अनोखी कब्रगाह भी मिली है। तो वह सुरकोटड़ है। कहाँ पर स्थित है? गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। अगला जो प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि प्राचीन काल में बंधुआ श्रम को निर्दिष्ट करने वाले शब्द थे। जी हाँ, बंधुआ शब्द कहते हैं ना, बंधुआ मजदूरी करना, ठीक है। तो प्राचीन काल में बंधुआ श्रम को निर्दिष्ट करने वाले शब्द थे, तो वह शब्द आपके कौन से थे? वेत्ति, शुल्क, शोधन या विष्टि। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन हमारा हो जाएगा वेत्ति और विष्टि। किसकी किसकी बात कर रहे हैं? जो बी ऑप्शन दिया गया है आपका, वेत्ति और विष्टि की बात करेंगे। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस यहाँ पे हमारा जो बी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद अगला जो प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? निगेटिव प्रश्न है, कौन सा आपका सही सुमेलित नहीं दिया गया है? नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं।
हड़प्पा के लोग तांबा आयात करते थे। हड़प्पा सभ्यता का तटनगर, सबसे विशाल हड़प्पन और कालीबंगन का अर्थ। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर दिए गए हैं ऑलरेडी। तो यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा सभी लोग बताइए। हड़प्पा के लोग तांबा आयात करते थे, खेतरी कहलाता था। हड़प्पा सभ्यता तटनगर लोथल की बात करते हैं। सबसे विशाल हड़प्पन हड़प्पा कहलाता है। कालीबंगन का अर्थ काली मिट्टी के बर्तन से। तो कालीबंगन का अर्थ क्या होता है? कालीबंगन एक सिंधु भाषा का शब्द है, काली धन बंगा, यानी काले रंग की चूड़ियों से बना है। काली का अर्थ होता है काले रंग और बंगा का अर्थ होता है चूड़ियां से। तो काली मिट्टी के बर्तन से नहीं होता है, क्या होता है? काले रंग की चूड़ियों से संबंधित है। तो according to question D option आपका सुमेलित नहीं दिया गया है। बाकी आपके हड़प्पा के लोग तांबा आयात करते थे, खेतरी कहलाता था। हड़प्पा सभ्यता का तटनगर लोथ। हड़प्पा की बात करते हैं तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कालीबंगन का। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता मिस्र के समकालीन थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता के समकालीन थी, क्रीट के सभ्यता के समकालीन थी, लेकिन चीन की सभ्यता के समकालीन नहीं थी। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद जो है आपका अगला प्रश्न दिया गया है। अगला प्रश्न कह रहा है कि बुद्ध चरित के लेखक कौन है? बुद्ध चरित का लेखक अश्वघोष, कालिदास, शूद्रक या आर्यभट्ट की बात करते हैं। तो बुद्ध चरित का लेखक कौन कहलाता है? तो हम यहाँ पे हम बात करेंगे अश्वघोष की बात करेंगे। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। सांची का स्तूप किसने बनवाया? अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार या कनिष्क। तो सांची के महान मुख्य स्तूप की बात करते हैं तो महान सम्राट अशोक की बात की जाती है। यह तीसरी सदी ईस्वी ईस्वी पूर्व में बनाया गया था। कब बनाया गया था? तीसरी सदी ईस्वी पूर्व में बनाया गया था। सांची स्तूप की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत मौर्यकालीन इतिहास से संबंधित है? बौद्ध जैन ग्रंथ, अशोक के शिलालेख, कौटिल्य अर्थशास्त्र या उपरोक्त सभी।
तो इनमें से जो स्रोत मौर्यकालीन इतिहास से संबंधित है वह आपका बौद्ध जैन ग्रंथ भी है, अशोक के शिलालेख भी है, इसके साथ साथ कौटिल्य अर्थशास्त्र भी है। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन जो दिया गया है नो डाउट हमारा सही हो जाएगा। इसके साथ जो अगला प्रश्न है कि बुद्ध चरित के लेखक कौन है, तो यह क्वेश्चन रिपीट हुआ है आपका। तो बुद्ध चरित के लेखक आप सभी लोग जानते हैं कौन है। बुद्ध चरित के लेखक अश्वघोष की हम बात कर चुके हैं, तो क्वेश्चंस रिपीट हुआ है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, यम तथा नचिकेता की कथा किस ग्रंथ में उल्लेखित है? यम तथा नचिकेता की कथा किस ग्रंथ में उल्लेखित है? मुंडकोपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद, कठोपनिषद या तैत्तिरीय उपनिषद की बात करते हैं। तो यम तथा नचिकेता की, की जो कथा है किस ग्रंथ में आपका उल्लेखित है? तो यह कहला जाएगा आपका कठोपनिषद की बात करते हैं। कठोपनिषद ग्रंथ में यम नचिकेता संवाद है और यह संवाद जो है आपका मृत्यु का रहस्य क्या है इस विषय पर आधारित है। किस विषय पर आधारित है? मृत्यु का रहस्य क्या है। अगला प्रश्न है, शाक्य गणतंत्र में सभा स्थल में भेंट करने वाले स्थान को क्या कहते हैं? चौपाल, संथागार, ए व बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। शाक्य गणतंत्र में सभा स्थल में भेंट करने वाले स्थान को कहते हैं, तो चौपाल भी कहते हैं और संथागार भी कहते हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो सही ऑप्शन दिया गया है वह हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नंद नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? महापद्मनंद, घनानंद, कालाशोक, इनमें से कोई नहीं। तो महापद्मन के नाम से ही पूरे राजवंश को नंदवंश कहा जाता है और इस वंश के अंतिम राजा घनानंद को ही अपदस्थ कर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य राजवंश की स्थापना की थी। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पे? तो नंद वंश का अंतिम सम्राट की अगर बात करते हैं तो घनानंद था। नंद वंश का अंतिम सम्राट घनानंद था, क्योंकि इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। तो नंद वंश का अंतिम सम्राट घनानंद था और महापद्मन के नाम से भी पूरे राजवंश को नंदवंश कहा जाता है। तो वह महापद्मन पूरे राजवंश कहलाया गया, लेकिन अंतिम सम्राट जो था वह था घनानंद, इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख में सिंचाई विषयक कार्यों का उल्लेख मिलता है।
नंदों का, मौर्यों का, शुंगों का या कण्वों का मिलता है? तो खारवेल के जो हाथी गुम्फा अभिलेख है, इसमें जो सिंचाई विषयक कार्यों का उल्लेख जो मिलता है, ये आपके किसमें मिलता है? तो हम बात करेंगे नंदों की बात करेंगे। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। आपका प्रत्येक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। अगला प्रश्न दिया गया है दोस्तों, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त, सिकंदर, अशोक, चंद्रगुप्त द्वितीय। तो आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्व व्याख्याता लोग हैं कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है। तो समुद्रगुप्त को जो है भारत का नेपोलियन कहा जाता है। उन्होंने उत्तरी राज्यों पर विजय प्राप्त की थी और साथ में दक्षिण राजाओं को अपनी संप्रभुता स्वीकार करने के लिए मजबूर भी किया था। और समुद्र जो आपका समुद्रगुप्त के दरबारी कवि कौन थे अगर प्रश्न पूछा जाता है तो हरिसेन। जी हाँ दोस्तों, समुद्रगुप्त के जो दरबारी कवि थे वह आपके हरिसेन थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सम्राट अशोक ने न्याय करने के लिए किस पदाधिकारी की नियुक्ति की थी? अमात्यों, राजकों, धर्म महामात्रों या पुरोहितों की बात करते हैं। सम्राट अशोक ने न्याय करने के लिए जिस पदाधिकारी की नियुक्ति की थी वह पदाधिकारी आपका कौन सा है? तो वह आपका दोस्तों अपने राज्याभिषेक में <coughs> तेरहवें वर्ष में अशोक ने धम्म महामात्र नामक नवीन पदाधिकारी की नियुक्ति की थी। तो किसकी की थी? धम्म महामात्र या धर्म महामात्रों की बात करेंगे। तो एक अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपका जो यहाँ पे दिया गया है, धर्म महामात्रों की बात करेंगे। अगला है, महान जैन विद्वान हेमचंद किसकी सभा को अलंकृत करते थे? महान जैन विद्वान हेमचंद किसकी सभा को अलंकृत करते थे? कुमारपाल, चंद्रगुप्त द्वितीय, विद्याधर या जयसिंह सिद्धराज। तो महान जैन विद्वान जो हेमचंद थे, इनकी जो सभा को अलंकृत जो करते थे पाल। महान जैन विद्वान विद्वान हेमचंद चाणक्यवंशी नरेश कुमार पाल का राजगुरु था।
जिसके प्रभाव स्वरूप वह जैन धर्म धर्मन्यायी बन गया और कुमारपाल ने अपने राज्य में अहिंसा का प्रचार किया और यज्ञ हिंसा पर प्रतिबंध लगा दिया था। देखिए, जैन होते हुए भी कुमारपाल ने अपने राजगुरु हेमचंद के साथ सोमनाथ मंदिर में शिव की अर्चना की थी और बचे हुए भाग का पुनर्निर्माण भी करवाया था। तो कुमारपाल की बात की जाती है। अगला जो प्रश्न है, लोकायत दर्शन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? चावर्क, आपका वासवराज, बिज्जल या चन्नवासन को। प्रश्न क्या है? लोकायत दर्शन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? देखिए, अजित केशकंबली को चावर्क के अग्रदूत के रूप में श्रेय दिया जाता है और बृहस्पति को आमतौर पर चावर्क या लोकायत दर्शन के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। तो लोकायत दर्शन के प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो चावर्क की बात करते हैं, क्योंकि इनकी विचारधारा भी काफ़ी है। अगला जो दिया गया है प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया? अशोक को बौद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया था? निग्रोध, मोगलीपुत्र तिस्स, उपगुप्त या वसुमित्र ने किया था। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस, अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित करने वाले आपके निगोद नामक भिक्षु द्वारा बौद्ध धर्म की दीक्षा दी गई थी और यह सम्राट अशोक को अपने शासन के चौदहवें वर्ष में निगोद नामक जो है भिक्षु द्वारा बौद्ध धर्म की दीक्षा दी गई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अशोक के किस अभिलेख में बौद्ध धर्म के नियमों की जानकारी मिलती है? भाब्रू, तेरहवां शिलाभिलेख, सातवां शिलाभिलेख या उपयुक्त सभी। अशोक के जिस अभिलेख में बौद्ध धर्म के नियमों की जानकारी मिलती है, नियम, जी हाँ, बौद्ध धर्म की बारीकियों पर जोर और मनुष्यों को आदर्श जीवन जीने की सीखें अधिक मिलती हैं बौद्ध धर्म में। और पूर्वी क्षेत्रों में यह आदेश प्राचीन मगधी में ब्राह्मी लिपि में प्रयोग किए गए थे। तो किस लिपि में प्रयोग किया गया था? ब्राह्मी लिपि में प्रयोग किया गया था।
तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो तेरहवां जो आपका शिला अभिलेख, अशोक के बौद्ध होने का प्रत्यक्ष परिणाम उसके चतुर्दश शिलालेख में से तेरहवें शिलालेख में मिलता है। बौद्ध होने का प्रत्यक्ष प्रमाण। लेकिन यहाँ पे जो प्रश्न पूछा गया है वह पूछा गया है नियमों की जानकारी मिलती है। तो अशोक के जिस अभिलेख में बौद्ध धर्म के नियमों की जानकारी मिलती है वह भाब्रू है। अशोक ने भाब्रू अभिलेख में बौद्ध धर्म के आपके त्रिरत्न में अपनी आस्था व्यक्त की है। किसमें की है? त्रिरत्न। तो भाब्रू अभिलेख की बात की जाती है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, तेरहवां शिलालेख किससे संबंधित है? तेरहवां शिलालेख संबंधित है युद्ध से, मूर्तियों से, धर्म से या राज्य से संबंधित है। देखिए तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध और अशोक के हृदय परिवर्तन का वर्णन किया गया है। तो इससे हमारा क्या सिद्ध हो जाता है, सभी लोग बताइए। युद्ध से है, मूर्तियों से है, धर्म से है या राज्य से है? तो राइट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा युद्ध से संबंधित है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, कौटिल्य के अनुसार कंटक शोधन थी दीवानी न्यायालय, फौजदारी न्यायालय, राजस्व न्यायालय या उपरोक्त सभी की बात करते हैं। तो कौटिल्य के अनुसार कंटक शोधन क्या थी? तो कौटिल्य के अनुसार जो कंटक शोधन कहला जाती है वह आपका कहला जाती है फौजदारी न्यायालय। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि बौद्ध धर्म में महायान और हीनयान शाखाओं में विभाजन हुआ था। बौद्ध धर्म में महायान और हीनयान शाखाओं में विभाजन हुआ था।
राजगृह की प्रथम बौद्ध संपत्ति के संगति के समय, वल्लभी की द्वितीय बौद्ध संगति के समय, पाटलिपुत्र की तृतीय बौद्ध संगति के समय या कश्मीर के चतुर्थ बौद्ध संगति के समय हुआ था। तो बौद्ध धर्म में महायान और हीनयान शाखाओं में विभाजन कब हुआ था? बौद्ध धर्म में महायान और हीनयान शाखाओं में विभाजन हुआ था। तो यहाँ पे जो एक अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा दिया गया है वह दिया गया है दोस्तों कश्मीर के चतुर्थ बौद्ध संगत के समय, डी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। तो हीनयान महायान जो धर्म है इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक हर्ष द्वारा रचित, कौन सा नाटक हर्ष द्वारा रचित है? रत्नावली, नागनंदा, प्रियदर्शिका। तो प्रियदर्शिका और रत्नावली दो नाटक इसके लिखे गए हैं। तो पहला और तीसरा किस ऑप्शन में दिया गया है? <coughs> तो दो नाटक प्रियदर्शिका और रत्नावली, यानी कि पहला और तीसरा ऑप्शन जो दिया गया है सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके साथ जो अगला प्रश्न दिया गया है, प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की वह था? श्रीगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त या समुद्रगुप्त। तो प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी तो वह कौन सा कहला जाता है? देखिए स्कंदगुप्त ने जो उपाधि धारण की थी वह परम भागवत एवं क्रमध्य था, तो स्कंदगुप्त की बात की जाती है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय क्षेत्रीय तथा संस्कृत विस्तार हुआ और चंद्रगुप्त द्वितीय का अन्य नाम देवगुप्त, देवराज, देवश्री भी है। तो विक्रमादित्य पर भागवत उपाधि धारण की थी। तो चंद्रगुप्त द्वितीय की बात की जाती है। तो इनका जो अन्य नाम भी आपके आते हैं देव, देवगुप्त, देवराज, देवश्री, तो देव के नाम से भी है।
तो चंद्रगुप्त द्वितीय की बात की जाती है। इसके बाद तीसवां प्रश्न है, कालानुक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। कनिष्क द्वितीय, वासुदेव प्रथम, हुविष्क, वासुदेव द्वितीय। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो हमारा ऑप्शन से हो जाएगा सही, वह कौन सा हो जाएगा? तो कनिष्क द्वितीय, वासुदेव प्रथम, हुविष्क और वासुदेव द्वितीय, इनमें से जो ऑप्शन हमारा सही हो जाता है वह आपका पहले होता है हुविष्क, इसके बाद होता है कनिष्क द्वितीय, इसके बाद होता है वासुदेव प्रथम और वासुदेव द्वितीय। तो सर्वप्रथम हमारा कौन सा हो जाएगा? हुविष्क, इसके बाद कनिष्क द्वितीय, इसके बाद वासुदेव प्रथम और वासुदेव द्वितीय। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो थ्री वन टू फोर पहला ऑप्शन दिया गया वैसे ही हो जाएगा। और आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न दिया जा रहा है कि सती प्रथा का उल्लेख करने वाला प्रथम अभिलेख कौन था? ऐहोल का, जूनागढ़ का, नाना घाट का या एरन का? सती प्रथा का उल्लेख करने वाला प्रथम अभिलेख कौन था? यह आपको कमेंट करना है। और आप सभी लोग शिक्षक भर्ती number one T T family Jaiswal coaching centre के फैमिली हैं, अपने टीचर्स फैमिली पर हैं। तो आई होप सभी प्यारे मित्र जो यूट्यूब की तरह से एक टिक भी आपको मिल चुका है, बहुत पहले मिल चुका था, लेकिन जिक्र हम आज कर रहे हैं। तो अपने टीटी फैमिली पे विश्वास कीजिए, प्रिपरेशन जारी रखिए। मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलता हूं आपकी अगली क्लास पर। Eleven thirty to twelve A M तक हमारी जो social science की क्लास होती है, सेवन पी एम में पेडागॉजी की लाइव क्लास होती है। तो जल्दी मिलते हैं आपके लाइव क्लास में। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। धन्यवाद।